उत्तपरदेश के जिस गैंग्स्टर ने तरकालीन मुख्यमंत्री के हत्या की सुपारी उठा ली थी उस गैंग्सर शीप्रकास शुकला का दाहिने हाथ राजन तिवारी गिरफतार कर लिया गया है। राजन तिवारी को गोरकपुर पुलीस और बिहार पुलीस की मदद से गिरफतार कर लिया गया है। इंपुर्ट गोरकपुर पुलीस और बिहार पुलीस को मिला जिसके बाद उसको दबोश लिया गया। राजन तिवारी वो राज़दार था जिसने नब्बे के दशक में उत्तर प्रदेश में हर कंप मचाने वाले या यू कहा जाए कि जराइम की दुनिया में एक खौफ का नया नाम पैदा करने वाले स्रीप्रकास शुकला का दाहिना हाथ था। महराज़गन से विदायक वीरेन प्रताप शाही की हत्याकान में स्रीप्रकास शुकला के साथ राजन तिवारी का भी नाम आया। हलाकि वो कोट से बरी हो गया लेकिन राजन तिवारी एक बाहुबली और पूर्वांचल में कैसा नाम हो गया जिसने समय रहते अपने आपको अपराद से सफेद पोश निता बनाने में भी कामियाबी हासल की और विहार में गोविन जन सीट से दो बर विधायक भी चुना गया साल 2019 में राजन तिवारी उत्तरप्रदेश की राधानी लखनों में बीजेपी का भी धामन थामने की कोशिश की लेकिन जब उसका प्राधिक प्रस्ट बूमी की बात की जाने लगी तो बीजेपी ने राजन तिवारी से किनारा कर लिया और उसके बात से ही राजन ति में उसका नाम आया मुकद में दर्ज हुए बताए जा रहा है कि अकेले गोरकपुर में राजनतिवारी पर 30 से अधिक मुकद में दर्ज हैं फिलाल गोरकपुर पुलीस ने राजनतिवारी को गिरफतार कर लिया है राजनतिवारी से अब गोरकपुर पुलीस पूस्ताज भी करेगी तमाम ऐसे मामले हैं जिनके बारे में राज राजन तिवारी ही जानता है तई ऐसे हत्याकांड हुए जिनके कनेक्शन राजन तिवारी से जोड़े लेकिन पुलिस कभी पूस्ताच नहीं कर पाईए अब जब कानून का शिकंजा कसा है तो जाहिर है कि राजन तिवारी से वो राज भी उगलवाए जाएंगे यूपी तक में दीजे मुझे जाज़त नमस्कार कर दो कर दो जाएंगे